Hello guys, this is me aainali और इस चैनल पे मैं वीडियोस बनाता हूँ सेल्फ इंप्रूवमेंट और Relationship एडवाइस के बारे में। आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है नो कॉन्टैक्ट के results kyun आते हैं, ये क्यों इतना पावरफुल है और इसके पीछे क्या साइकोलॉजी है। इस टॉपिक पर बात करने से पहले मैं कहूँगा प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को ताकि आने वाली हर एक वीडियो आपकी हेल्प कर सके। और अगर आपके क्वेश्चंस हो आप पूछ सकते हैं INSTAGRAM पे, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है। सो नो कॉन्टैक्ट के results kyun आते हैं, क्यों वो पर्सन भी वापस आ जाते हैं जो आपकी शक्ल नहीं देखना चाहते थे, जो आपको लगता है कि कभी वापस नहीं आएंगे, सिर्फ जब आप उनसे कांटेक्ट ख़त्म कर देते हैं। It is so amazing. ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है because उनके दिमाग पे फियर असर करता है। फियर मीन्स डर। उनके दिमाग में भी डर पैदा होता है आपको खोने का, क्योंकि जब वो आपको छोड़ रहे होते हैं उनके दिमाग में कोई डर नहीं होता, आपके दिमाग में डर होता है क्योंकि उनको लगता है उन्होंने आपको ठुकराया है तो अभी भी आप उनके हाथों में है। ये ह्यूमन नेचर में है कि कोई चीज़ अगर मुझे अवेलेबिलिटी हो किसी चीज़ की या मुझे सेटिस्फैक्शन हो कि वो चीज़ मेरी है और मेरे पास बैकअप प्लान है, तो कभी भी मेरे अंदर डर पैदा नहीं होगा और कभी मैं भी मैं उसके लिए जिद्दोजहद उस चीज़ के लिए या उस इंसान के लिए नहीं करूँगा। आप जिद्दोजहद तब करते हैं जब आपके दिमाग में डर होता है या किसी चीज़ को पाने की बहुत ज़्यादा चाहत होती है। और किसी चीज़ को पाने की बहुत ज़्यादा चाहत आपके अंदर क्यों होती है? जब आपकी नज़र में वो चीज़ बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल होती है, ठीक है। इसीलिए जब आप उनसे दूर जाते हैं तो उनके दिमाग में डर पैदा होता है कि कहीं आप सचमुच में तो नहीं चले गए, क्योंकि उनको तो लगा था कि आप उनके पाँव में पड़े रहेंगे, आप किसी टाइम भी अवेलेबल होंगे, वो जब चाहेंगे आपको वापस हासिल कर लेंगे। लेकिन जैसे ही आप नो कॉन्टैक्ट पे जाते हैं, आप उनसे बात नहीं करते काफ़ी दिन, तो उनके दिमाग में डर पैदा होना शुरू हो जाता है। ओवर द टाइम अच्छी बात यह है कि जब आप स्पेस क्रिएट करते हैं, उनसे दूर रहते हैं, तो ओवर द टाइम जो नेगेटिव यादें होती हैं उनके दिमाग में, जिनकी वजह से उन्होंने आपको छोड़ने का फैसला किया होता है या छोड़ा होता है, वो मिट जाती हैं। ये इंसान की फितरत में है कि जब हम किसी इंसान से दूर रहते हैं तो उसकी जो नेगेटिव बातें होती हैं वो हमारे दिमाग से आहिस्ता आहिस्ता मिट जाती हैं। नेगेटिव मेमोरीज जल्दी मिटती हैं हमारे दिमाग से, पॉजिटिव रह जाती हैं। ह्यूमन माइंड इस तरह वर्क करता है, इसे कहते हैं फेडिंग अफेक्ट बायस। और इसकी अच्छी बात यह है कि इस वजह से हम अक्सर उन लोगों की अच्छाई ही करते हैं जो हमसे दूर हैं, ठीक है। अगर ऐसा ना होता तो ज़िंदगी हमारी बहुत प्रॉब्लम हो जाती, ठीक है। जो हमसे बिछड़ जाते हैं हम उनकी बुरी यादें लेके घूम रहे होते हैं। लेकिन अक्सर आपने देखा होगा कि लोग हमसे चले आते हैं और हम उनको अच्छे लफ्ज़ों में याद रखते हैं, और ये अच्छी चीज़ है। आ, इसी तरह हमारा माइंड बना है। सो फेडिंग इफेक्ट बायस भी काम करेगा उन पे, एक फियर काम करेगा, डर, and the second thing is fear, fading effect bias, यानी कि नेगेटिव यादों का मिटना और पॉजिटिव यादों का दिमाग में रह जाना। That's how psychology work. दूसरी चीज, लोग हमेशा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पीपल को वैल्यू करते हैं इस दुनिया में। It's it's a human nature कि जो भी चीज़ बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो, फॉर एग्जांपल कोई आर्टिस्ट है जिसने कोई बहुत अच्छा आर्ट क्रिएट किया है, कोई सिंगर है किसी उसने बहुत अच्छा कोई सॉन्ग प्रोड्यूस किया है, कोई एक्टर है जिसने बहुत ज़्यादा एक्टिंग की है अच्छी, तो हम उसको पे करने के लिए तैयार होते हैं, वो बहुत ज़्यादा चार्ज करते हैं, उनकी वैल्यू होती है वर्ल्ड में। कोई सॉकर प्लेयर है, फुटबॉल प्लेयर है, क्यों इनकी वैल्यू होती है? क्योंकि वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होते हैं, वो बहुत ज़्यादा आउट ऑफ द बॉक्स होते हैं, ठीक है। हर किसी में इतनी हिम्मत नहीं होती, हर किसी में इतनी इमोशनल स्ट्रेंथ नहीं होती। ज़्यादातर लोग क्रिस्टियानो रोनाल्डो या विराट कोहली जैसे पर्सन की फिजिकल स्ट्रेंथ के बारे में बात करते हैं कि वो इतनी प्रैक्टिस करते हैं या वो इतनी लंबी सेंचुरीज खेल सकता है और क्रिकेट और ये और वो, बट इन सबसे ज़्यादा जो चाहिए होता है वो असल में इमोशनल स्ट्रेंथ है कि रोज़ सुबह उठ के खुद को प्रैक्टिस की तरफ लेके जाना, चाहे सर्दी हो गर्मी हो, चाहे मूड हो या ना हो, इससे कहते हैं इमोशनल स्ट्रेंथ। क्योंकि इमोशंस तो अंदर से कहते हैं कि छोड़ यार, मूवी देख, चिल कर, पार्टी कर, ये कर, लेकिन खुद को डिसिप्लिन करना ये बहुत बड़ी इमोशनल स्ट्रेंथ चाहिए। तो जब आप किसी से दूर होते हैं, जब आप नो कॉन्टैक्ट पे जाते हैं, तो उन्होंने आपको इमोशनली वीक समझा होता है, लेकिन जब आप उनसे दूर जाते हैं तो आप भी इमोशनली स्ट्रॉन्ग शो होते हैं और इमोशनली स्ट्रॉन्ग लोगों की इस दुनिया में बहुत ज़्यादा वैल्यू होती है। अगर आप रोते धोते रहेंगे, अगर आप उनके पाँव में पड़े रहेंगे तो आपकी वैल्यू कभी नहीं होगा। जैसे आप उनसे दूर जाते हैं आपकी वैल्यू बढ़ जाती है, स्पेशली स्पेशली अगर आप मैन हैं, लड़के हैं और आप डील कर रहे हैं वुमेन से, तो womens love emotionally strong persons, leader type persons उनको बहुत पसंद होते हैं। तो इसलिए एक तो ये चीज़ हो गई। दूसरी चीज़, इससे आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। जब आप उनसे दूर रहेंगे तो आप अपने ऊपर वर्क भी करेंगे, ठीक है, आप इवेल्युएट भी करेंगे। The best part about getting broken heart is that आप सवाल करते हैं खुद से। जब आपका दिल टूटता है, जब आप फेल होते हैं किसी चीज़ में, तो आप खुद से सवाल करते हैं और आप सोचते हैं। क्योंकि जब आप सक्सेसफुल होते हैं तो आप हर चीज़ को फॉर ग्रांटेड लेते हैं। आप हर, चाहे वो तुक्के में भी हो, आपकी लॉटरी भी निकल आए तो उसका भी आप जो है वो क्रेडिट खुद लेना चाहते हैं कि मेरी वजह से लॉटरी निकली है, मैंने ही सही नंबर चूज़ किया था। हालांकि वो लक भी हो सकता है, करोड़ों में से आपका आपकी लॉटरी निकल आई। लेकिन ये सक्सेसफुल मेंटेलिटी बता रहा हूँ। सक्सेस जब हम जब हमें मिलती है, हम सक्सेस से कुछ भी नहीं सीखते, लेकिन जब फेलियर हमें मिलता है तो हम सोचते हैं कि अच्छा कहाँ मैंने गलती की। और this is the best part about getting heart broken. So यही समझाना चाहता हूँ कि इस चीज़ को नेमत समझें, इस चीज़ को अच्छा समझें। ऐसा मत समझें कि आपकी ज़िंदगी ख़त्म हो गई है या आपकी ज़िंदगी में कुछ बचा नहीं है। ज़्यादातर लोग इसको यू नो मिसफॉर्चून समझते हैं, यानी कि बदकिस्मती समझते हैं, लेकिन ये खुशकिस्मती है, इट्स अ फॉर्चून कि आपका दिल टूटा है। अब आप सोचेंगे, अब आप पैसा कमाने के बारे में भी सोचेंगे, बॉडी बनाने के बारे में भी सोचेंगे, साइकोलॉजी के बारे में भी सोचेंगे, कम्युनिकेशन के बारे में भी सोचेंगे, सारी चीज़ों में खुद के बारे में सोचेंगे, खुद को बेहतर बनाने में। So that's it for today. Thanks for watching guys, have a good day.